हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid. और आज की doubt crusher series में हम टैकल करेंगे एक ऐसे टॉपिक को जिसके लिए मुझे काफ़ी कमेंट्स आए थे, और वो है कि what is the difference between DNA, chromosomes, gene and allele. तो समझेंगे इसको बहुत ही इजी वे में, ताकि इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स हो जाएं क्रश। तो चलिए फिर बिना देर करें, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे DNA से। सो, DNA यानी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड हमारे सेल के न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट एक ऐसा मॉलिक्यूल होता है जिसमें हमारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन स्टोर्ड होती है। यानी हमारी आंखों का कलर क्या होगा, हमारे बाल कैसे होंगे, ये सारी इंफॉर्मेशन DNA कैरी करता है। अब ये तो DNA का काफ़ी मैग्नीफाइड व्यू है, लेकिन न्यूक्लियस में DNA एक लंबे धागे जैसा दिखाई देता है। तो अगर हल्का सा हम जूम आउट करें तो DNA हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा, और थोड़ा और जूम आउट करेंगे तो DNA हमें ऐसे पतले से थ्रेड जैसा दिखाई देगा जो कि कुछ प्रोटीन मॉलिक्यूल्स के ऊपर लिपटा हुआ होता है। इन प्रोटीन मॉलिक्यूल्स को हम बोलते हैं हिस्टोन। नाउ इन प्रोटीन्स का क्या काम है? एक्चुअली DNA लेंथ में काफ़ी लंबा होता है, तो अगर Histone proteins नहीं होंगे DNA को अपने अराउंड कॉइल करने के लिए, तो DNA को न्यूक्लियस में स्टोर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्लियर? अब बात करते हैं कि क्रोमोसोम्स क्या होते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया था कि नॉर्मली न्यूक्लियस के अंदर DNA उलझे हुए धागे जैसा होता है, लेकिन जब भी सेल डिवीजन करना शुरू करता है तो न्यूक्लियस के अंदर जितना भी DNA प्लस Histone proteins होते हैं वो कंडेंस होने लगते हैं और बना लेते हैं Chromosome. ऐसा इसलिए होता है ताकि सेल डिवीजन के टाइम सारा जेनेटिक मटेरियल इक्वली हर डॉटर सेल के बीच डिवाइड हो पाए। तो basically chromosomes are nothing but condensed DNA and histone proteins. Difference केवल ये है कि क्रोमोसोम्स केवल सेल डिवीजन के वक्त विजिबल होते हैं। क्लियर? ऑल राइट, तो अब आप कहोगे कि मैम ठीक है, हमें DNA और क्रोमोसोम्स तो समझ आ गया, अब डाउट ये है कि फिर Genes क्या होती हैं? नो, नॉट दीज Genes. तो यहाँ देखिए, किसी भी DNA के कुछ पोर्शंस ऐसे होते हैं जो प्रोटीन्स के लिए कोड करते हैं और कुछ ऐसे पोर्शंस होते हैं जो कि किसी भी प्रोटीन के लिए कोड नहीं करते हैं, या सिंपल लैंग्वेज में हम कह सकते हैं कि इस पोर्शन से कोई प्रोटीन नहीं बनेगा। ओके, तो DNA के वो पोर्शंस जो प्रोटीन के लिए कोड करते हैं उन्हें हम कहते हैं Gene.
अब ध्यान से सुनिएगा, ये प्रोटीन्स ही हमारी बॉडी में किसी ना किसी कैरेक्टर को गवर्न करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए हमने किसी पर्सन का DNA लिया और इस DNA के इस सेगमेंट में आई कलर की Gene है। इस Gene को हमने बोला स्मॉल बी, और स्मॉल बी Gene एक ऐसे प्रोटीन के लिए कोड कर रही है जो ब्लू कलर का पिगमेंट प्रोड्यूस करता है, तो उस पर्सन का आई कलर ब्लू हो जाएगा। ऐसे ही मान लीजिए हमने कोई पर्सन लिया जिसका आई कलर ब्राउन है और उसका DNA देखा, तो यही पर्टिकुलर Gene उस पर्सन के केस में थोड़ी डिफरेंट होगी और वो ऐसा प्रोटीन बना रही होगी जो ब्राउन पिगमेंट प्रोड्यूस करता है। तो उसी Gene के ब्राउन वाले वेरिएंट को हमने नाम दे दिया कैपिटल बी। तो ये स्मॉल बी और कैपिटल बी क्या है? एक ही Gene के दो वेरिएंट्स हैं। बस एक ही Gene के अलग-अलग वेरिएंट्स को ही हम बोलते हैं Allele. क्लियर? जैसे एक ही मोबाइल अलग-अलग कलर वेरिएंट्स में आता है ना, ब्लू, ब्लैक, वाइट, वैसे ही एक ही Gene के अलग-अलग वेरिएंट्स को हम कहते हैं Allele. जैसा आपने पी प्लांट वाले एक्सपेरिमेंट में भी पढ़ा होगा, प्लांट हाइट को गवर्न करने वाले Gene के दो Allele हमने पढ़े थे, कैपिटल टी और small T. Capital T plant को टॉल हाइट देता है और स्मॉल टी प्लांट को शॉर्ट बना देता है, राइट? आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। अगर हाँ तो चलिए मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ। Chromosomes are made up of dash and DNA molecule. फटाफट से मुझे कमेंट्स में आंसर बताइए, देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर दे पाते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आंसर दे दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। कमेंट करके आप मेरे साथ बायोलॉजी से रिलेटेड अपने डाउट्स भी शेयर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो do leave a like. I will see you guys soon and until the next time, stay curious.